जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। priyanka चोपड़ा जो कि अब हॉलीवुड नहीं मतलब <laughs> पूरी दुनिया में ही अपनी पहचान बना चुकी हैं, मैट्रिक्स में भी वो नजर आई, भले ही बहुत छोटा सा रोल था लेकिन हाँ नजर आई। अब इसको एक तरह से ये भी देखा जा सकता है कि हॉलीवुड जो है वो इंडियन ऑडियंस को कैश इन करने के लिए भी बॉलीवुड के सितारों का ऐसा छोटा मोटा इस्तेमाल करता रहता है। तो ऑब्वियस सी बात है, मतलब यहाँ पर priyanka चोपड़ा किस तरीके से आगे बढ़ रही हैं उसके ऊपर थोड़े से तो सवाल लगते ही हैं, लेकिन हाँ फिर भी जो कुछ भी उन्होंने अचीव किया है वो वाकई में काबिल तारीफ़ है और उसकी तारीफ़ होनी भी चाहिए। साथ ही साथ priyanka चोपड़ा जिस प्रकार से पर्यावरण को लेकर सजग रहती हैं, दीपावली के ऊपर संदेश देती हैं, कई सारी चीज़ें करती हैं पॉल्यूशन को लेकर, होली के ऊपर पानी बचाओ, ये सब चीज़ें, लेकिन न्यू ईयर के ऊपर उनकी चुप्पी जो है वो कहीं ना कहीं चुप जाती है। साथ ही साथ उनकी शादी के वीडियो जो सामने आए थे इसमें खूब पटाखे फूटे थे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो पटाखे जो थे वो पॉल्यूशन फ्री रहे होंगे। लेकिन अब एक बार फिर से जो अस्थमा के बारे में priyanka चोपड़ा पहले ही बोल चुकी हैं, तो ऐसे में अब एक बार फिर से priyanka चोपड़ा ट्रोलर्स के निशाने पे आ गई, जब उनके जो भाई साहब हैं वो सिगार लेके बैठे हुए दिखाई दिए और पब्लिक ने उनकी क्लास लगाना शुरू कर दी। बॉलीवुड से हॉलीवुड जाने वाली मशहूर अभिनेत्री priyanka चोपड़ा ने पति से अलग होने की तमाम अफवाहों को खारिज करते हुए इंस्टाग्राम पर कुछ तस्वीरें पोस्ट करी। इन तस्वीरों में वो न्यू ईयर सेलिब्रेट करती हुई दिखाई दी। अभिनेत्री द्वारा शेयर की गई तस्वीरों की खास बात यह है कि इसमें क्रूज है, पानी है, सूरज है, बिकनी है, बिकनी पहने हुए priyanka चोपड़ा है, साथ ही उनका पति है और पति के हाथ में है सिगार। अब ऑब्वियस सी बात है, यही तो लोगों को खटकना था। दिलचस्प बात यह है कि निक के साथ तस्वीर में नजर आने वाली priyanka को अस्थमा की शिकायत भी है, जिसका जिक्र वो अक्सर दिवाली से ठीक पहले करती हुई दिखाई देती हैं और उम्मीद करती हैं कि पूरा भारत उनके अस्थमा का ख्याल रखते हुए पटाखे ना चलाए। हालांकि उनके पति अगर उनके बगल में बैठकर सिगरेट फूकें तो उन्हें इससे कोई समस्या नहीं होती, ज़रूरी अस्थमा फ्री होगी। वो ऐसी तस्वीरों को शेयर करके उनके कैप्शन में हेवन यानी स्वर्ग लिखती हैं, मतलब धुएं तले स्वर्ग मिलना। एक यूज़र ने तो priyanka के ये दोहरे रवैये को देखते हुए ये भी कह दिया कि जो निक सिगरेट पी रहा है उन्हें उसमें दिक्कत नहीं होगी। यूज़र ने लिखा कि अच्छा निक भैया वो मोटी वाली बीड़ी फूक रहे हैं, उससे आपको अस्थमा नहीं होगा, मतलब सिगार फूक रहे हैं तो उससे क्या ही इनको कुछ परेशानी होगी। खैर ये पहली बार नहीं है priyanka ने अपनी इस पाखंडी रवैये के चलते अपनी बीमारी का मजाक बनवाया हो। इससे पहले भी वो अपने हाथ में सिगरेट लेकर बीच पर नजर आई थी और उनके पति बगल में ही बैठकर सिगार पी रहे थे। वहीं सामने बैठकर उनकी माँ भी सिगार फूक रही थी। इस तस्वीर को देखने के बाद लोगों ने उनसे सवाल किया था कि क्या उन्हें जो अस्थमा है वो सिर्फ दिवाली के समय ही आता है, आप अपना काम करते हो कि क्या करते हो ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, और सिगरेट पीने से तो कोई नुकसान ही नहीं होता। देखिए अब पब्लिक तो पब्लिक है और सोशल मीडिया के ज़माने में कब कौन सी बात उधेड़ ले आप कह नहीं सकते। मालूम हो कि एक बार priyanka चोपड़ा ने नेटफ्लिक्स की फिल्म वाइट टाइगर की शूटिंग के लिए दिल्ली आई थी, तब वो हैवी मास्क लगाकर दिखाई दी थी। अपनी फोटो के साथ उन्होंने लिखा था कि दिल्ली में शूटिंग करना बहुत मुश्किल हो गया है। उन्होंने लिखा था कि मुझे समझ नहीं आता कि लोग इन हालातों में यहाँ रह कैसे रहे हैं। शुक्र है कि हमारे पास एयर प्यूरीफायर और मास्क जैसी सुविधा है। गरीबों और बेघरों के लिए दुआ करें, सभी लोग अपना ध्यान रखें। priyanka चोपड़ा के यही बयान के बाद में सिगरेट और सिगार को लेकर उनका झुकाव उन पर भारी पड़ता है।
अक्सर पुराने वीडियोस, पुरानी तस्वीरें शेयर करके लोग उन्हें याद दिलाते रहते हैं कि जब उन्हें धूम्रपान करने में कोई समस्या नहीं होती तो फिर किसी और को पटाखे चलाने पर क्यों रोकती हैं। उनसे सवाल ये भी किया जाता है कि अगर प्रदूषण रोकने के लिए वो इतनी सजग हैं तो अपनी शादी में ही क्यों उन्होंने पटाखे जलाकर शेखी बघाड़ दी थी और फिर क्यों इन चीज़ों को वो खुद से रोकना शुरू नहीं करती। भाई इसीलिए कहते हैं जब खुद का घर शीशे का बना हो तो फिर दूसरे के घरों में पत्थर नहीं फेंकते, वरना घर आपका ही फूट जाता है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।